Hello my dear bacha, this is Beena Yadav. I welcome you all to Aakash BYJU'S NEET. Most welcome everyone. आज का जो सेशन है that is very very important session because इसमें हम important terms पढ़ने वाले हैं जो आपकी entire 11th की NCERT के important terms जिस पे based आपकी क्वेश्चन आने वाले हैं 2022 के एग्जाम में, या ऐसे टर्म्स जो आपके बार-बार एग्जाम में अपीयर होते हैं एंड आप भूल जाते हैं कि उसका एक्चुअल मीनिंग क्या है। आप उस मोमेंट पे फटाफट से आपके दिमाग में क्लिक नहीं हो पाता है कि इस पर्टिकुलर टर्म का मीनिंग ये है। तो वो सारी की सारी टर्म्स एंटायर 11th से आज हम अभी आज की क्लास में करने वाले हैं। ट्वेल्थ के लिए एक और सेशन आपके लिए रखा जाएगा जिसमें हम ट्वेल्थ एनसीईआरटी के सारे टर्म्स को पढ़ेंगे। Hello, good evening, good evening everyone. Yes, so this is going to be a very wonderful session for all of you. So first thing first everyone, इसको जल्दी से शेयर कर दो, अपने सारे फ्रेंड्स को बुला लो। Aakash BYJU'S NEET के बेहतरीन चैनल को सब्सक्राइब कर लो बिकॉज बच्चों जब तक कि आपका एग्जाम नहीं हो जाता तब तक के लिए आपकी हैंड होल्डिंग करी जाएगी। एक एक चीज़ जो आपको एग्जाम में एक्सेल करा सकती है, be it motivation, be it your studies, everything will be provided to you on this particular channel. So subscribe करेंगे इस बेहतरीन से चैनल को, बेल आइकन को प्रेस करना ताकि आपके पास सारे नोटिफिकेशंस आ पाए। Yes everyone, good, good, good afternoon. Hello Pranav, Afan, Sushmita, Navneet, we have Prem Biswas. Yes, superb. तो आप में से कितने स्टूडेंट्स ऐसे हैं जो अभी इस साल 2022 में एग्जाम देने वाले हैं? जल्दी से मुझे कमेंट सेक्शन में बता दो जी, फटाफट से in the comment section. Hello Anu, hello Rajkumar, Navneet Yadav ji, hello, जल्दी से। यस प्रेम विश्वास, तो ये यही जोश, यही जज्बा चाहिए जो प्रेम विश्वास दिखा रहे हैं कि इस साल मुझे अपनी एक सीट निकालनी है, एम ए एम सी में निकालनी है। Now your dream college depends upon you. आप चाहते हैं कि एम्स दिल्ली में मुझे एडमिशन चाहिए, एंटायरली योर चॉइस। आप चाहते हैं कि मुझे एम्स भोपाल चाहिए, entirely your choice. But yes, आपने अभी से अपना एक परफेक्ट डेस्टिनेशन प्लान कर लिया है, लॉजिकली स्टेप बाय स्टेप आप उसकी तरफ मूव करते जा रहे हैं। That's what which is required right now. Yes everyone, 2022, 2022। तो बच्चे आपको एनसीईआरटी ओपन नहीं करनी है आज की क्लास में, आपको सिर्फ एक पेन एंड पेपर चाहिए मेरे साथ में। पेन लेके बैठेंगे, पेपर आपके पास में होना चाहिए। जो भी मैं टर्म आपको डिस्प्ले करूंगी विच इज इंपॉर्टेंट टर्म, आप पढ़ चुके हो उसको, आप कमेंट सेक्शन में मुझे बताएंगे कि इस टर्म का मीनिंग क्या है। पहले आप एक्टिवली इन्वॉल्व होके दिखाएंगे, उसके बाद आई विल टेल यू कि एक्चुअली इसका मीनिंग क्या है। Hello Devyani, hello Nimisha, hello Bhagirath, Afan Ahmed, यस एवरीवन, तो शेयर किया इस सेशन को, शेयर कीजिए, अपने सारे दोस्तों को बुला लीजिए, बैठ करके सिनर्जी से एक साथ हम तैयारी करेंगे अपने सेवनटीन्थ ऑफ जुलाई के एग्जाम की। Chitra Moni, hello, Anu, alright, superb superb. चलिए जी, let's get started then. Start करते हैं important terms of class 11th। Again I am telling you, class 12th के लिए आपके लिए एक और सेशन मैं लेकर के आऊंगी। आज हम क्लास 11th के टर्म्स को पढ़ेंगे, देन क्लास 12 के लिए we have a separate session all together planned, and वो 12th वाले में हम सारे 12th वाले टर्म्स को पढ़ेंगे। ये जितने भी टर्म्स हैं, अब इसको इम्पॉर्टेंट मैंने कैसे बोल दिया कि इम्पॉर्टेंट टर्म्स है, बिकॉज ऐसे टर्म्स आपके एग्जाम में आएंगे। क्वेश्चंस के बीच बीच में जो टर्म्स इन्वॉल्व हो जाते हैं, मैं ये नहीं कहूँगी कि ये डेफिनेशन बेस्ड क्वेश्चन आ जाएगा, बट ये ऐसे टर्म्स हैं जिस पे बेस्ड क्वेश्चन जरूर आते हैं आपके। Yes, good evening, good evening. तो चलिए जी स्टार्ट करते हैं अपने आज के बेहतरीन से सेशन को। पहला, पहला टर्म आपके समक्ष प्रस्तुत किया गया है विच इज Nomenclature. क्या आप बता सकते हैं मुझे what exactly is nomenclature? Come on in the chat box right now, what exactly is nomenclature? Nomenclature means naming process. So किसी पर्टिकुलर ऑर्गेनिज्म का नेमिंग करने का जो प्रोसेस होता है ताकि वर्ल्ड वाइड एक ही नाम से पहचाना जाए, एक ही नाम से जाना जाए, कोई एम्बिग्यूटी ना हो, that is called as nomenclature. Hello Sameer, hello Sonu, Sushmita, जल्दी आओ भाई क्लास में, फटाफट से क्लास में आ जाओ। इसीलिए कहती हूँ बेल आइकन को प्रेस किया करो ताकि आपके पास में नोटिफिकेशन आता रहे कि क्लास स्टार्ट हो चुकी है। हाँ जी, yes, naming process. So what is nomenclature? It is process of naming of a particular organism such that it is known by the same name all over the world. See, problem क्या हो रही थी जब तक कि Nomenclature इजाद नहीं हुआ था, उससे पहले प्रॉब्लम ये हो रही थी कि एक पर्टिकुलर ऑर्गेनिज्म के अनेक नाम हो चले थे। नॉर्थ इंडिया में कुछ डिफरेंट नाम है, साउथ इंडिया में कुछ डिफरेंट नाम है, लेट्स से आउटसाइड इंडिया कुछ डिफरेंट ही नाम से उसको पहचाना जा रहा है। तो प्रॉब्लम क्या हो रही थी साइंटिस्ट को, जब वो अपने साइंटिफिक रिसर्च को, अ, कंक्लूड करते हैं, सो कंक्लूजन में वो अपने रीजनल नेम के हिसाब से उस प्लांट को संबोधित कर रहे थे, जिससे एम्बिग्यूटी राइज हो रही थी। So to make it a smooth process, that's why आपका एक परफेक्ट नेमिंग सिस्टम को इजाद किया गया, and that process of naming is called as nomenclature. That process is nomenclature. Yes, yes everyone, चला जाए नेक्स्ट टर्म पे। Next is taxonomy. Taxonomy, come on in the chat box right now, in the chat box. भाई मेरी आवाज स्लो लग रही है क्या आपको? हाँ जी, वॉइस में कुछ इशू लग रहा है क्या बच्चों?
Very good Sushmita Chaudhary, शाबाश। Next is taxonomy. So what is taxonomy? What is taxonomy? Very good. Prem, super answer. Yes, what is taxonomy? Science of naming, describing and classifying organism by using morphological, behavioral, genetic and biochemical observation. That is called as taxonomy. So see, nomenclature का मतलब था सिर्फ naming करना. Now in taxonomy we have to describe, we have to classify the organism also based upon certain classification system. हमने सभी organisms को classify किया हुआ है and हमने उसको taxonomical hierarchy में रखा हुआ है। Now what is that hierarchy? This is the hierarchy: species, genus, family, order, class, phylum and kingdom. Why, why we did so? To make your studies a smooth process, ताकि smoothly आपको समझ में आए, इसीलिए, इसीलिए इस, अ, सिस्टम को इजाद किया गया। This is classification of organisms, right? Very good, very good, very good everyone. So this is your taxonomy. चले नेक्स्ट टर्म पे। Next is heterocyst, very important term. MCQ alert, biological classification से ये टर्म बहुतायत में इंपॉर्टेंट है, इस पे बेस्ड क्वेश्चन काफी बार पूछा जाता है। तो what is heterocyst? Come on everyone, what is heterocyst? What is heterocyst? Yes yes Sujal, next पे आओ, नेक्स्ट पे। आप लोग साथ साथ में अपनी नोटबुक में लिखते हुए जा रहे हैं सारे के सारे टर्म्स को, मेक श्योर आप नोट डाउन जरूर कर रहे हैं, ठीक है। हाँ जी, हेट्रोसिस्ट। तो हेट्रोसिस्ट आपके यू बैक्टीरिया में पाए जाते हैं जो स्पेसिफिकली नाइट्रोजन फिक्सेशन में इन्वॉल्व होते हैं। उस बैक्टीरिया में आपको हेट्रोसिस्ट देखने को मिलते हैं। जो ये हेट्रोसिस्ट होते हैं ये नाइट्रोजन फिक्सेशन में इन्वॉल्व होते हैं। सो बेसिकली इस ऑर्गेनिज्म में आपके नॉर्मल वेजिटेटिव सेल्स भी है, which is this one, and we have heterocyst also, जो कि स्पेशलाइज्ड सेल है जिसमें स्पेसिफिकली आपका नाइट्रोजन फिक्स होने वाली है। तो ऐसा क्या खास बात होती है इसमें? ऐसा क्या खास बात होती है इसमें? यस, खास बात क्या है हेट्रोसिस्ट की? हेट्रोसिस्ट की खास बात ये होती है कि नाइट्रोजनेज नाम का एंजाइम जो एक्चुअली में नाइट्रोजन को फिक्स करने वाला है, नाइट्रोजनेज एंजाइम सिर्फ और सिर्फ अनएरोबिक कंडीशन में ही फंक्शन करता है। अब अनएरोबिक कंडीशन मेंटेन करना नेसेसिटी हो चुका है। वेजिटेटिव सेल में अगर हम अनएरोबिक को मेंटेन करेंगे तो नॉर्मली फोटोसिंथेसाइज नहीं कर पाएगा, बिकॉज उसके लिए आपको एरोबिक की रिक्वायरमेंट होती है। तो ये जो लड़ाई है, ये जो टसल है, इसको इरेडिकेट करने के लिए वी हैव हेट्रोसिस्ट। हेट्रोसिस्ट में आपका अनएरोबिक कंडीशन को मेंटेन किया जाएगा ताकि आपका नाइट्रोजिनेज एंजाइम प्रॉपरली फंक्शन कर पाए, ठीक है, ठीक है, यस।
All right, heterocyst done. Next is planktons. What are planktons? Again, very important term. What are planktons? Planktons are microscopic organisms which are floating passively with the water current. पानी के साथ में passively बह जाने वाले जो microscopic organisms होते हैं, those ones are plankton. What are plankton? Come on, come on. Voice is good. ठीक है, बहुत बढ़िया. Come on, next one. What are planktons? Microscopic organisms floating passively with the water current. Those ones are plankton. Yes, yes, superb. Next term, dikaryon. Very important. लिख देती हूँ जी MCQ alert. Fungi में this term is very, very, very important. What is a dikaryon? क्या होता है जी डाइकैरियन? अगर हम फंजाई में सेक्सुअल रिप्रोडक्शन की बात करें, so we have plasmogamy, yes, we have karyogamy, then there is a stage which is called as dikaryon stage. What is that dikaryon stage? Very good Sushmita, very good Chaudhary, very good Prem. Next पे आओ बच्चों, next पे, come on, come on. So dikaryon is an intervening stage having two nuclei in one cell. See, plasmogamy में plasma fuse होता है, कैरियोगैमी में आपके न्यूक्लियस फ्यूज होते हैं। तो जब दो सेल्स इस तरीके से क्लोज कांटेक्ट में आती हैं, तो ये दो न्यूक्लियाई भी कांटेक्ट में आए, तो ये वाला कंडीशन तो हो गया जब वो फ्यूज हो चुके हैं, विच इज टू एन, यहाँ पे आपका एन प्रेजेंट है। बट स्पेसिफिकली फंजाई के केस में देखा गया कि यहाँ पे बीच में ये एन प्लस एन वाला स्टेज भी आ जाता है। What is this n plus n stage? This n plus n stage is, my dear kids, dikaryotic stage. जो ये स्ट्रक्चर बन गया है इसको आप डाइकैरियन कहते हैं। Very important term from fungi, dikaryon, right? चलते हैं नेक्स्ट पे, वायरोइड्स। पक्का से क्वेश्चन बनेगा इस पे, पक्का से क्वेश्चन बनेगा, एमसीक्यू अलर्ट है आपका। वायरोइड्स क्या होते हैं, वायरसेस क्या है, प्रियॉन्स क्या है, तीनों ही टॉपिक बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है आपके। यस, वायरोइड्स एवरीवन। वायरोइड्स की अगर आप बात करेंगे तो ये फ्री आरएनए है which is devoid of protein coat, smaller than the virus. Virus से भी सूक्ष्म पार्टिकल, वायरस से भी सूक्ष्म क्या हो सकता है आप मान के चलिए। सो वायरस का भी सूक्ष्म पार्टिकल जिसमें सिर्फ जेनेटिक मटेरियल में भी स्पेसिफिकली आरएनए प्रेजेंट है। आउटर साइड जो प्रोटीन का कोट होना चाहिए, जो कैप्सिड होना चाहिए, दैट इज एब्सेंट। तो अगर आपका आरएनए इन्फेक्शियस हो गया है, that would be your viroid.
That is viroid. Good afternoon बच्चों, जल्दी से आ जाओ। हाँ जी, this is having very low molecular weight. Very good Navneet Yadav. It is very important topic, इस पे बेस्ड आपका एक क्वेश्चन जरूर बन जाता है। Be it virus, be it viroids, be it prions, तीनों ही, अ, टॉपिक आपके बहुत इंपॉर्टेंट है, राइट। वायरॉइड्स सुपर्ब। आगे चलते हैं, नेक्स्ट टर्म इज जूस्पोर्स। एल्गी में पाए जाने वाले जो जूस्पोर्स होते हैं, what are they? What are they? Navneet, yes of course, अगर प्रोटीन वाला पार्ट आपका इन्फेक्शियस हो जाएगा that will be prions. Nucleic acid में जो आरएनए है वो इन्फेक्शियस हो गया, that is your viroids. Chaudhary good afternoon बेटा। Aryan Mishra good afternoon. Yes, what are zoospores? Zoospores आपके फ्लैजिलेटेड स्पोर्स होते हैं, ये मोटाइल है एंड एसेक्सुअल स्पोर्स है। ये जो स्ट्रक्चर आपको दिख रहा है इसको आप जूस्पोरेंजियम बुलाते हैं। जब आपका जूस्पोरेंजियम बर्स्ट आउट होता है सो उससे निकल करके आते हैं एक स्पेसिफिक मोटाइल स्पोर्स जिसको कि मैं जूस्पोर्स बुलाती हूँ, which is this one. So ये जूस्पोर्स जो है इसका पायरीफॉर्म स्ट्रक्चर है, as you can see pear shaped pyriform structure होता है जिसको आप Zoospore बुलाते हैं। फ्लैजिला इस पे प्रेजेंट होता है, फ्लैजिला प्रेजेंट है मतलब ये मूव करेगा, ये मोटाइल होगा। Yes of course it is motile, it is flagellated, it is asexual spore, it is present into zoosporangium. Zoosporangium में ये पाया जाता है, राइट एवरीवन। नेक्स्ट टर्म पे चलें। Next, next is your aplanospore. Aplanospore, भाई अच्छे से समझ पा रहे हो सारी टर्म्स को तो लाइक शेयर सब्सक्राइब में कोई कंजूसी नहीं चाहिए मुझे। सेशन को लाइक करते रहेंगे, साथ साथ में शेयर भी करते रहो अपने दोस्तों के साथ में, सबको बुला लो साथ में बैठ के सिनर्जी के साथ में सभी टर्म्स को आज हम आज ही की एक क्लास में फतेह हासिल कर लेंगे। यस, नेक्स्ट वन एप्लेनोस्पोर, जो आपके नॉन मोटाइल स्पोर्स होते हैं, एसेक्सुअल स्पोर, जिसपे फ्लैजिला मेरा एब्सेंट है भाई, बट नेचुरल फ्लैजिला एब्सेंट है तो मूव कैसे कर पाएगा? It will be non motile. Non motile, motile spore को प्लेनोस्पोर आप बोल सकते हैं एंड आपके नॉन मोटाइल स्पोर को हम एप्लेनोस्पोर बोल देते हैं। This is aplanospore, non motile asexual. भाई चैट्स का जो रेट है ना काफी धीरे धीरे दिख रहा है, इसका मतलब ये है कि एटीपीस खर्च नहीं कर रहे हो। एटीपी का खर्चा करो, एक्टिव प्रोसेस में इन्वॉल्व हो, सिम्बायोसिस को मेंटेन करो। Everyone, Dimple good afternoon.
यस, थोड़ा एक्टिव, एक्टिव प्रोसेस बोलते के साथ टर्म फटाफट से मुझे आंसर्स मिलने चाहिए in the comment box, right. चलिए next one, types of gametic fusion. आपने सुना होगा तीन terms, isogamy, aniso and oogamy. What are they? Come on tell me. Iso, aniso, oogamy, तीनों में डिफरेंस क्या है? हाँ जी, डीपीसी चवन बताओ जी। सो, तीनों ही आपके टाइप ऑफ गैमेटिक फ्यूजन है। किस टाइप का गैमेट इन्वॉल्व है बेस्ड अपॉन that आपने इसको डिफरेंशिएट किया है इस थ्री डिफरेंट टाइप्स में। नाम में ही फंक्शन छुपा हुआ है। आइसो का मतलब होता है मेरे बच्चे सिमिलर, मतलब जो गैमीट्स इन्वॉल्व है, जिस गैमीट का फ्यूजन होने जा रहा है वो सिमिलर टाइप ऑफ गैमीट है, तो उनका शेप, साइज, स्ट्रक्चर सब कुछ सिमिलर है। मोटाइल है तो दोनों ही मोटाइल है, नॉन मोटाइल है तो दोनों ही नॉन मोटाइल है। That would be your isogamy. Then we have anisogamy. Aniso का मतलब होता है मेरे लाल डिफरेंट, अनाइसो इज डिफरेंट। तो जो दो गैमेट्स इन्वॉल्व है वो डिफरेंट है, बीट स्ट्रक्चर, उनका साइज डिसिमिलर हो सकता है, मोटिलिटी में डिफरेंसेस हो सकते हैं, but they will be different in, in every aspect. These ones are your anisogamy. Then we have oogamy. Oogamy एक स्पेसिफिक टाइप ऑफ फ्यूजन है जिसमें आपका जो फीमेल गैमेट होता है वो लार्ज होता है, नॉन मोटाइल होता है। जो मेल गैमेट होता है वो स्मॉल होता है साइज में एंड मोटाइल होता है। That is your oogamy. So we have isogamy, anisogamy and oogamy. These are the three different type of gametic fusions, three different types. ठीक है, चलिए नेक्स्ट पे चलते हैं। Next terms are your antheridium and archegonium. Very important term. Previous year question alert मैं यहाँ पे लिख देती हूँ बच्चे, क्यों? क्योंकि प्रीवियस ईयर क्वेश्चन आया था डायग्राम बेस्ड, इस वाले पार्ट से डायग्राम दिया हुआ था। अब आपको सिर्फ इस स्ट्रक्चर को देख के आइडेंटिफाई करना था कि it, it is antheridium और इट इज आर्कीगोनियम। तो एंथ्रीडियम का स्ट्रक्चर आप देखिए इस तरीके से बना हुआ, जैसे फ्राइड एग होता है ना, कुछ वैसा सा अपीयरेंस आपको देखने को मिलेगा। और जो आर्कीगोनियम है उसमें ऐसे लीफ लाइक स्ट्रक्चर्स बाहर निकल रही हैं, ध्यान से देखिए, these ones. Yes, that is the basic difference between this structure. So antheridium आपका मेल सेक्स ऑर्गन होता है ब्रायोफाइट में, आर्कीगोनियम आपका फीमेल सेक्स ऑर्गन होता है ब्रायोफाइट में। Yes, male and female sex organs. Come on everyone, जल्दी से कमेंट में लिखो।
जल्दी से कमेंट्स में लिखो। Antheridium is your male sex organ, archegonium is your female sex organ. चलिए नेक्स्ट टर्म स्पोरोफिल्स, सुना होगा सबने sporophylls. What are sporophylls? Sporophytes and pteridophytes bear sporangia on leaf-like appendage that is called as sporophylls. तो ये आपकी स्पोरोफिल्स दिख रही हैं आपको। Sporophylls, very important term from plant kingdom. Very important term from plant kingdom. These are the sporophylls. Next term पे चलते हैं, which is prothallus. Prothallus, protonema दोनों ही मैं कहूंगी M-, MCQ alert है, आपको ये जरूर पता होना चाहिए किस प्लांट में होते हैं। तो प्रोथैलस जो है टेरिडोफाइट्स प्लांट में पाए जाते हैं। ये थैलॉइड गैमेटोफाइट है। इस तरीके से हार्ट शेप्ड स्ट्रक्चर आपको देख, देखने को मिलेगा। ये गैमेटोफिटिक स्ट्रक्चर है, मतलब हैप्लॉइड आपका स्ट्रक्चर है। यहाँ पे एंथ्रीडियम भी है, आर्किगोनियम भी है on the same gametophyte, that is your prothallus, that would be your prothallus. Done done. And protonema किसमें पाया जाता है भाई, जल्दी बताओ कमेंट्स में। ये तो मैंने प्रोथैलस तुमको बता दिया, व्हाट अबाउट प्रोटोनीमा? प्रोटोनीमा किसमें पाया जाएगा? Yes, in the comment box. Protonema plant category बता दो बस, किस प्लांट में पाया जाता है? Ritu Kumari, Kiran, Ayan Khan, Pallavi. Protonema is found in your, Vikas very good, in your bryophytes. ये आपका ब्रायोफाइट्स में पाया जाता है। यस बच्चे, yes, into your bryophytes. Superb. चलिए नेक्स्ट टर्म स्ट्रोबिलाई या कॉन्स। मैंने अपने यूट्यूब क्लासेस में आपको दिखाया हुआ भी है ये structure. This is a reproductive structure consisting of sporophylls arranged spirally और in an overlapping fashion, that is called as strobili या कॉन्स। ब्रायोफाइट में आपका male strobilus and female strobilus पाया जाता है। ये स्ट्रक्चर जब भी आप किसी हिली एरिया पे जाते हो, लेट्स से आप ट्रैकिंग कर रहे हो, तो आपको हिली एरिया में जो प्लांट्स प्रेजेंट होते हैं ब्रायोफाइट्स, वहां पे जनरली आपको ये देखने को जरूर मिलेगा। ये वाला स्ट्रक्चर देखा है सब बच्चों ने? जरूर मिलेगा। नहीं देखा है तो, uh, I will click a picture and I will send it to you. Yes, so this is your strobilus, ये आपका स्ट्रोबिलस होता है।
Strobilui plural term है, राइट एवरीवन? चलिए next term, embryo sac, very important, very important. Embryo sac angiosperms में पाया जाता है। अब Embryo sac पे मैं स्ट्रक्चर, मैं आपसे चाहिए पूछ लूं कि this is seven celled eight nucleate structure, yes और नो, जल्दी बताना कमेंट बॉक्स में, जल्दी बताना। This is seven celled eight nucleate structure, yes और no, in the comment box right now. Yes, तो Embryo sac में ये मेरा माइक्रोपाइल एंड है जहाँ पे दो सिनर्जिड एक एग सेल पाया जाता है। ये मेरा चैलेजल एंड है जहाँ पे तीन एंटीपोडल सेल्स पाई जाती हैं एंड सेंटर में I am having central cell, जो आपकी पोलर न्यूक्लियाई है वो प्रेजेंट होती है सेंटर में। न्यूक्लियस यहाँ पे आपके एन प्लस एन कंडीशन में देखने को मिलते हैं, एक ही सेल में दो न्यूक्लियस है, that's why seven celled eight nucleate structure. Very important MCQ alert, very important MCQ alert. हाँ जी बिल्कुल, लास्ट ईयर का क्वेश्चन, ये तो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन अलर्ट है, वेरी इंपॉर्टेंट। यस डन। चलिए next term, metamerism. Next term is metamerism. So division of body externally and internally into segments with the serial repetition of some organ, that is called as metamerism. Metamerism. किरण अभी डाइकैरियन स्टेज पे ये बेटा रिफ्रेश कर लो, रिफ्रेश कर लो। Metamerism, कम ऑन भाई, आप लोग अपनी नोटबुक में साथ साथ लिखते हुए चल रहे हो ना, साथ साथ लिखते हुए जरूर चलना, ठीक है। चलिए next, metagenesis. Metagenesis, alternation of generation in cnidarians is metagenesis, is metagenesis, right? चलिए next, monoecious and dioecious. Very confusing terms and very important terms also, monoecious and dioecious. तो इसको याद करने के लिए एक सिंपल सा चीज मैं आपको बता देती हूँ बच्चों। मोनोशियस मतलब सिंगल है ना, डाई माने टू, तो क्या है सिंगल और टू, तो सिंगल होम लिख दो यहाँ पे, two homes. Two homes for what? So monoecious में we have single home for both the sex organ, be it male sex organ, be it female sex organ, दोनों ही एक सिंगल होम पे एक ही जगह पे पाए जाते हैं, that would be your monoecious. और अगर दोनों सेक्स ऑर्गन दो सेपरेट बॉडीज में एग्जिस्ट करते हैं, that would be your dioecious. Plants के लिए भी आप इसको यूज करते हैं। तो मोनोशियस में we have both type of sex organs, जिसको आप हर्माफ्रोडाइट भी बुलाते हैं। डायोशियस में सेपरेट सेक्स प्रेजेंट होते हैं, different organism will be having different sex organs, that would be your dioecious organism. ठीक है जी। What is mono, what is di?
Clear हो गया? चलो next one, notochord. It is a solid structure that separates the alimentary canal and nerve cord. Nerve cord and alimentary canal को सेपरेट करने वाला solid structure will be your notochord. Notochord. Yes Kiran, perfect answer बेटा, परफेक्ट. चलिए next one, phyllotaxy. Again very important MCQ alert. मैंने आपको मॉर्फोलॉजी रिवाइज कराई थी तब भी बताया था फाइलोटैक्सी, एस्टिवेशन, प्लेसेंटेशन, तीनों टॉपिक से एक सवाल जरूर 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 बनेगा। Yes, What is phyllotaxy? It is the pattern of arrangement of leaves on stem or the branches. ये स्टेम पे किस तरीके से आपकी लीव्स अरेंज्ड है उसको आप फाइलोटैक्सी कहते हैं। जैसे ऑल्टरनेट में आप देखिए, एक नोड पे मेरा एक ही लीफ प्रेजेंट है। One node is having presence of just one leaf and leaf मेरी ऑल्टरनेटिवली प्रेजेंट है। एक नोड पे इस साइड से, देन दूसरा इधर से, तीसरा इधर से, फोर्थ वन यहाँ से। That is your alternate phyllotaxy. Then I am having opposite. What is opposite? If one node is having presence of two leaf, that is opposite. ध्यान से देखिए स्ट्रक्चर को, एक नोड पे इस साइड भी मेरी लीफ है, यस एवरीवन, यहाँ पे भी मेरा लीफ है। अगेन इस नोड पे यहाँ भी मेरी लीफ है, यहाँ पे भी मेरा लीफ है। Opposite, opposite. One node is having presence of two leaves on both the sides. That would be your, that is your opposite one. Then I am having whorled phyllotaxy. अगर मेरे एक नोड पे एक से ज्यादा leaf, more than two leaf exist करती है, उसको मैं बुला देती हूँ वर्ल्ड फाइलोटैक्सी। देखिए एल्स्टोनिया में ये सेंट्रल पॉइंट ये है, यहाँ पे 1 2 3 4 5 6 लीफ एग्जिस्ट कर रही है, 6 लीफ एग्जिस्ट कर रही है। So alternate, opposite, whorled, all these three are the types of phyllotaxy. Am I clear everyone? Am I clear to all of you? Yes? समझ आ रहा है सबको? सारे टर्म्स आप लोग लिखते हुए चल रहे हो, यस और no in the comment box. साथ साथ में लाइक शेयर सब्सक्राइब करते रहना है, करते रहना है, प्यार बांटते रहना है, विद्या बांटते रहनी है। Yes, next term. Next is your aestivation. What is aestivation? Again, very important topic from morphology. MCQ alert है मेरे लाल आपका। What is aestivation? It is arrangement of sepals और petals. जितने भी sepals present है वो किस तरीके से arranged है, that is your aestivation. जितने भी petals present है वो किस type से arranged है, that is again your aestivation. तो आपका velvet हो सकता है, twisted हो सकता है, imbricate या vexillary. वेलवेट में जो सेपल्स या पेटल्स है वो ऐसे मार्जिन्स पे टच हो रही हैं, ओवरलैप नहीं करती हैं, that is your velvet type. Twisted में देयर विल बी ओवरलैपिंग जरूर होगा, इम्ब्रिकेट में भी ओवरलैपिंग है। ट्विस्ट इम्ब्रिकेट और इसमें डिफरेंस ये है कि इम्ब्रिकेट में स्पेसिफिकली दो सेपल्स के margin, both the margin inside, एक के बोथ द मार्जिन आउटसाइड है, बाकी सब एक पैटर्न को फॉलो कर रही है। देन वेक्सिलरी में आपका वी हैव वन स्टैंडर्ड जो कि सारे के सारे सेपल्स को इनक्लोज कर रहा है, we have wings, we have कील। तो आपका वेक्सिलरी पी प्लांट में जो स्पेसिफिकली आपको देखने को मिलता है, it is something, some different type of aestivation and very important as well. Yes everyone, done, done. So aestivation में we have velvet, twisted, imbricate and vexillary. Next term is placentation, again very important. What is placentation? आपके ओव्यूल किस प्रकार से अरेंज्ड है ओवरी में, दैट इज योर प्लेसेंटेशन। अगर मेरे ओव्यूल इस तरीके से मार्जिन्स पे, वेंट्रल सूचर पे प्रेजेंट है, उसको मैं मार्जिनल कहती हूँ। अगर मेरे ओव्यूल सेंटर में प्रेजेंट है एंड ओवरी में लोक्यूल्स भी पाए जाते हैं, उसको मैं एक्साइल कहती हूँ। अगर मेरे ओव्यूल्स पेरिफेरी पे प्रेजेंट है, 2020 का क्वेश्चन है, अगर मेरे ओव्यूल पेरिफेरी पे प्रेजेंट है उसको मैं पेराइटल कहती हूँ। अगर मेरे ओव्यूल सेंटर में है एंड ओवरी में लोक्यूल्स नहीं है, सेप्टा प्रेजेंट नहीं है, कंपार्टमेंट्स नहीं है, मैं उसको फ्री सेंट्रल कहती हूँ। अगर मेरा सिर्फ और सिर्फ एक ओव्यूल है, बेस पे प्रेजेंट है, उसको मैं बेसल कहती हूँ। And the type of arrangement is your placentation. Am I clear to all of you? Am I clear to all of you? This is your placentation. चलते हैं नेक्स्ट टर्म पे। एनाटॉमी के terms exarch and endarch, very important. Endarch and exarch आप समझिएगा, जाइलम आपका दो डिफरेंट टाइप में एग्जिस्ट करता है, प्रोटोजाइलम एंड मेटाजाइलम। प्रोटोजाइलम जो पहले फॉर्म होता है उसको आप प्रोटोजाइलम कहते हैं, जो बाद में फॉर्म हुआ उसको आप मेटाजाइलम कहते हैं। तो अगर प्रोटोजाइलम इनसाइड में, अंदर की तरफ में प्रेजेंट हो, सेंट्रल साइड में पिथ पे प्रेजेंट हो, उसको आप एंडार्क, एंडार्क मीन्स इनसाइड में, उसको आप एंडार्क कहेंगे। अगर आपका प्रोटोजाइलम आउटर साइड में, बाहर की साइड में प्रेजेंट हो एंड मेटाजाइलम इनसाइड में हो, उसको आप exarch, ex means outer side. तो प्रोटोजाइलम बाहर है एक्सार्क, प्रोटोजाइलम अंदर है endarch. This is exarch and endarch arrangement. Exarch and endarch arrangement. Am I clear? Yes everyone. चला जाए आगे।
Next we have conjoint vascular bundles. अगर मेरे जाइलम एंड फ्लोएम जो कि वेस्कुलर टिश्यूज हैं ये आपस में जॉइंट होते हैं, that is called as conjoint vascular bundles. अब जॉइंट होने के बाद भी यहाँ पे दो डिफरेंट टाइप एग्जिस्ट करती है, open type and close type. तो अगर जाइलम एंड फ्लोएम के बंडल्स के बीच में कैम्बियम एग्जिस्ट करता है उसको मैं ओपन टाइप कहती हूँ। तो if cambium is present that would be open type, if cambium is absent that will be closed type. वो मेरा क्लोज्ड टाइप होगा, open and closed. Next terms are adaxial and abaxial surface. तो एपिडर्मिस जो है आपका वो दो सरफेस पे डिवाइड होता है, अपर लोअर आप कैसे कहेंगे, आप उसको एडेक्सियल एंड एबैक्सियल कहते हैं। अब याद नहीं रह पाता है कि एबैक्सियल अपर है कि लोअर है, तो एबैक्सियल में मेरे बच्चे इस बी पे ध्यान दीजिए, B means below, B is below. तो एपिडर्मिस का लेयर जो लोअर सरफेस ऑफ लीफ पे प्रेजेंट है दैट विल बी एबैक्सियल, जो अपर सरफेस पे लेयर होगा that will be your adaxial, just opposite. So B से बिलो याद रखिएगा, कभी नहीं भूलेंगे इसको, कभी भी नहीं भूलेंगे इसको। एबैक्सियल जो लोअर सरफेस ऑफ लीफ है, ये upper surface, done, just opposite. Next is the bark, very important term. Very important term is your bark. Bark is a non-technical term. Non-technical term. इसमें आपका सेकेंडरी फ्लोएम आता है, एंटायर पेरिडर्म आता है। What is periderm? आपका फेलोजन, फेलम, फेलोडर्म तीनों मिला करके आप इसको पेरिडर्म बुलाते हैं। So periderm plus your secondary phloem collectively इसको आप कहते हैं जी bark, which is a non-technical term. Yes, bark. Next term is your glycocalyx. What is glycocalyx? ये outer, outermost layer है cell envelope की. Mostly carbohydrates along with some proteins and lipids are found. Composition and thickness vary among different bacteria. That would be your glycocalyx. Uh, uh, yes, that would be your glycocalyx. All right. चलिए next one, nucleoid. Nucleoid. Nucleus तो आपका वेल डिफाइंड स्ट्रक्चर हो गया, न्यूक्लियोइड जो आपका वेल डिफाइंड स्ट्रक्चर नहीं होता है that would be your nucleoid. Nucleoid किसमें देखने को मिलता है? प्रोकैरियोट्स में देखने को मिलता है। So presence of nucleoid, dense area in the cell that contains the genetic material, that would be nucleoid, जो आपका प्रोकैरियोट्स में देखने को मिलता है।
Next is endomembrane system. Endomembrane system will include single membrane bound organelles. It is involved in the packaging and transport of the material. कौन कौन से ऑर्गेनलीज पार्ट होते हैं इसका? We have endoplasmic reticulum, we have Golgi complex, lysosome and vacuole. ये चारों पार्ट मिलकर के एंडोमेम्ब्रेन सिस्टम को बनाते हैं, जो कि packaging and transport of material में इन्वॉल्व रहता है, that is endomembrane system. Next is semi autonomous organelle. काफी बार आपने सुना होगा, वेरी इंपॉर्टेंट टर्म। जो सेमी ऑटोनॉमस ऑर्गेनलीज होते हैं, they are the organelles which have their own genetic material, जिनका अपना खुद का जेनेटिक मटेरियल प्रेजेंट होता है। They can produce proteins also. भाई डीएनए प्रेजेंट है तो ऑब्वियसली उसको आप ट्रांसक्रिप्शन करवा पाएंगे, आरएनए बना पाएंगे, देन ऑफ कोर्स आप ट्रांसलेट करा के प्रोटीन्स बना पाएंगे। तो माइटोकॉन्ड्रिया एंड जो क्लोरोप्लास्ट होते हैं, ये हाफ ऑफ द प्रोटीन तो खुद सिंथेसाइज कर लेते हैं, रेस्ट हाफ के लिए न्यूक्लियस पे डिपेंड करते हैं, सेल पे डिपेंड करते हैं। तो since they are capable to, uh, meet their half of the requirements, that's why आप इसको सेमी माने हाफ, हाफ ऑटोनॉमस ऑर्गेनेली बुलाते हैं। यस, हाफ ऑटोनॉमस ऑर्गेनेली आप इसको बुलाते हैं, which is semi autonomous, right everyone? चले नेक्स्ट टर्म पे। Next is your histone proteins. Histone proteins, DNA आपका नेगेटिवली चार्ज्ड है। इतना बड़ा डीएनए को सेल में एक्यूमोडेट करने के लिए we need something positively charged. So the positively charged proteins जो कि आपके, अ, डीएनए को बाइंड करने में, जो कि आपके इतने स्मॉल साइज ऑफ सेल में डीएनए को एक्यूमोडेट कराने के लिए हेल्प करते हैं, those ones are your histonic protein. Histonic protein, पांच हिस्टोनिक प्रोटीन एग्जिस्ट करते हैं आपके, H one, H two A, H two B, H three and H four. ये चारों आपके हिस्टोन ऑक्टामर बनाते हैं, हिस्टोन ऑक्टामर बनाते हैं। And my H one is basically the linker histone, जो कि लिंकर हिस्टोन जो कि वेरियस न्यूक्लियोसोम्स को ज्वाइन करने के काम में आता है। यस, चले नेक्स्ट पे। Next is centromere. This part my dear बच्चास इज सेंट्रोमियर, जो कंस्ट्रक्टेड पॉइंट है at which the two chromatids forming the chromosomes are joined. जिस पार्ट पे ज्वाइन होते हैं that part is centromere. Centromere very important. Kinetochore, ये लिख देती हूँ, एमसीक्यू अलर्ट।
Very important. भाई आप लोग साथ में नोटबुक में लिख रहे हो कि नहीं? Do let me know in the comment section. लिख रहे हो सारे बच्चे? फुली एक्टिवली इन्वॉल्व हो? Can I hydrate myself? Can I hydrate myself? Come on, come on. Yes, yes. What is kinetochore? A specialized structure on the centromere. Centromere के ऊपर सी 2020 लगा लो, 2021 लगा लो। Kinetochore is very important term. Almost हर साल पेपर में इसका जिक्र हो जाता है, इसके अराउंड क्वेश्चन आपका आ जाता है, ठीक है। तो kinetochore is a specialized structure on the centromere to which the microtubular spindle fibers will attach. ये वाला जो पार्ट है, this is your kinetochore, this is your kinetochore, right? Very important term. Then we have two more important terms, karyokinesis and cytokinesis. See, uh, cyto माने आपका सेल के रिस्पेक्ट में हम बात कर रहे हैं, कैरियो माने हम न्यूक्लियस के रिस्पेक्ट में हम बात कर रहे हैं। तो अगर मैं न्यूक्लियस के ज्वाइनिंग करने के प्रोसेस की बात करूं, डिवीजन ऑफ न्यूक्लियस की बात करूं, तो that will be karyokinesis. Division of cytoplasm की बात करूं, that will be cytokinesis. So cytokinesis and karyokinesis. Done. Next is G naught phase, quiescent stage भी आप इसको बुलाते हैं। सो ये इनएक्टिव स्टेज है सेल साइकिल का, जहां पे cell will not divide, that is G naught या क्वेसेंट स्टेज। रौनक कह रहा है एंजाइम, ठीक है बेटा, पीडीएफ मैं अपलोड करा दूंगी, डोंट वरी रौनक, ठीक है, पीडीएफ अपलोड हो जाएगा आपका। नेक्स्ट पे आ जाओ, मेटाफेज प्लेट। मेटाफेज प्लेट क्या होता है? So plane of alignment of chromosomes during metaphase is your metaphase plate. This is your metaphase plate, जहां पे आपके क्रोमोसोम्स अलाइन हो जाते हैं during the metaphase stage, that will be your metaphase plate. Next is synaptonemal complex, very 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 important term. Very important term, synaptonemal complex. A protein structure that forms between homologous chromosomes, two pair of sister chromatids during meiosis, and is thought to mediate synapsis and recombination during meiosis 1 in eukaryotes. That would be your, this is your synaptonemal complex. Very important term. Very, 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 very important term.
Yes, done. Next one, translocation. What is translocation? It is a biological mechanism involving the transfer of water and other soluble nutrients from one part of the plant to the another one. That is translocation. भाई प्लांट की बड़ी दुविधा है, प्लांट के पास में रूट, स्टेम, लीफ तीन ही ऑर्गेनेली प्रेजेंट है एंड तीनों को ही सारे काम करने हैं। अब इस तीन ऑर्गन में रूट को काम दिया गया कि आप डिस्टेंट प्लेसेस से वाटर एंड मिनरल्स को अब्जॉर्ब कीजिए एंड स्टेम एंड लीफ को अवेल कराइए। लीफ को ये काम दिया गया कि आप फोटोसिंथेसाइज कीजिए, राइट। तो दोनों में काम ये डिवाइड हो गया, लेकिन आप सिंथेसाइज करने के बाद उसको ट्रांसपोर्ट भी तो करना है, तो इतने डिस्टेंट प्लेसेस के ऊपर ट्रांसपोर्ट करना कहलाता है translocation. Yes, yes everyone, translocation. Next पे चलते हैं, पोरिन्स, वेरी इंपॉर्टेंट टर्म। बोलो मैम हर किसी टर्म के आगे आप इंपॉर्टेंट बता रहे हो क्योंकि सारी टर्म्स बहुत इंपॉर्टेंट है जो कि आपकी एनसीईआरटी से कलेक्ट करी गई है। Yes, porins. Porins, protein forming large pores in outer membrane of the organelle like plastids and mitochondria, उसको आप पोरिन कहते हैं। Very common example is your aquaporin, जो कि प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है। प्रीवियस ईयर क्वेश्चन अलर्ट लिख देती हूँ, ठीक है। Aquaporins, large pores, yes, right. Rohan Mehta, thank you so much बेटा, आपके ये प्यारे प्यारे शब्द बहुत महत्व रखते हैं मेरी लाइफ में and that is the reason I keep on going in every stage of my life. Thank you, thank you so much. Right, so this is porin. Next पे चले, symport, uniport and antiport. Uniport, अगर आप मूवमेंट एक ही मॉलिक्यूल की इन्वॉल्व होती है यूनिपोर्ट, दो मॉलिक्यूल की मूवमेंट इन्वॉल्व है उसको आप सिम्पोर्ट या एंटीपोर्ट कहते हैं। दो मॉलिक्यूल, सिम मतलब एक ही डायरेक्शन में मूव कर रहे हैं, दो मॉलिक्यूल ऑपोजिट में मूव करते हैं, one in this one, second in this direction, that will be your antiport. तो यूनिपोर्ट एक ही मॉलिक्यूल इन्वॉल्व है, सिम्पोर्ट एंटीपोर्ट में दो दो मॉलिक्यूल इन्वॉल्व है, बस डायरेक्शन का डिफरेंस होता है। सिम्पोर्ट में दोनों एक डायरेक्शन में मूव कर रहे हैं, एंटी में दोनों ऑपोजिट में मूव कर रहे हैं। Next term is water potential, previous year question alert. Pure water का वाटर पोटेंशियल कितना होता है? बहुत बार ये सवाल पूछा गया आप बच्चों से, बहुत बार ये सवाल आपसे पूछा गया है, ठीक है। Water potential is basically the kinetic energy, kinetic energy of the water. Prem, ठीक है बेटा, I will look into the matter and पक्का से आपको पीडीएफ अवेल कराती हूँ, ठीक है।
<laughs> Sachin, thank you very much बेटा, thank you so much, thank you. हाँ जी, प्योर वाटर का water potential is always zero. Very important question, बार बार पूछा जाता है आपसे, ठीक है। तो कितना काइनेटिक एनर्जी प्रेजेंट है पानी में, that is water potential of that particular water. Solute potential आपको पता है अच्छे से, the pressure which needs to be applied to a solution to prevent the inward flow of water through semi-permeable membrane is solute potential. आपका वाटर पोटेंशियल जो है मेरे बच्चे वो जीरो होता है प्योर वाटर को। जैसे ही आप उसमें सोल्यूट को ऐड कर देते हैं तो मेरा जो वाटर पोटेंशियल है वो नेगेटिव में चला जाता है। तो किसी भी सॉल्यूशन का, किसी भी सॉल्यूशन का water potential will always be negative and कितना कम हुआ है, the lowering down of water potential will be your solute potential, वो आपका सोल्यूट पोटेंशियल होगा, ठीक है। चलिए next, hydroponics. Hydroponics very important term, very important term hydroponics, बताइए जी। फर्स्ट क्लास है प्रशांत कुमार रंजन, थैंक यू बेटा, थैंक यू सो मच। हाँ जी, हाइड्रोपोनिक्स भाई सॉइल फ्री कल्चर में अगर आप प्लांट को कल्टीवेट करें, अगर आपने न्यूट्रिएंट सॉल्यूशन बना लिया है, जो भी प्लांट के लिए अनिवार्य न्यूट्रिएंट्स है वो सब आपने यहाँ पे इस सॉल्यूशन में अवेल कर दिए हैं एंड देन आप उसको कल्टीवेट करते हैं, that is your hydroponics. Hydroponic technique very interesting, very phenomenal, मैं कहूँगी कि साइंटिफिक, uh, वर्ल्ड में बहुत ही बेहतरीन डिस्कवरी है हाइड्रोपोनिक्स की। इसके थ्रू हम सीडलेस कुकम्बर भी बना पाते हैं। हाँ जी, in soil free medium, very good. Next is critical concentration, again very important term, very important term. What is critical concentration? It is the term which is used to define the concentration of the essential element below which the growth of plant is retarded. मतलब इतना तो हमें चाहिए ही, इससे कम अमाउंट अगर होगा तो प्लांट की जो ग्रोथ है वो रिटार्ड होना शुरू हो जाएगी, उसको हम क्रिटिकल कॉन्सेंट्रेशन कहते हैं। उससे ज्यादा होगा उसको हम टॉक्सिसिटी बोल देते हैं, उससे कम है उसको हम क्रिटि-, उससे कम अगर होगा तो ग्रोथ आपकी प्लांट की हैम्पर होना शुरू हो जाएगी। Yes everyone, this is your critical concentration. Next term is a light harvesting complex, LHC. What is light harvesting complex? It is an array of chlorophyll and protein molecule implanted in the thylakoid membrane of plant and cyanobacteria. It transfers light energy. I am having this reaction center आरसी जिसको मैं लिख रही हूं इसमें majorly chlorophyll A molecule present है, बाहर मेरे एसेसरी पिगमेंट्स पाए जाते हैं, एसेसरी पिगमेंट्स, इसको मिला करके मैं कहती हूँ लाइट हार्वेस्टिंग कॉम्प्लेक्स। ये जो सेंट्रल रिएक्शन सेंटर में क्लोरोफिल ए मॉलिक्यूल प्रेजेंट है, this is the culprit behind excitation of the electron. यही वो मॉलिक्यूल है जो इलेक्ट्रॉन्स को एक्साइट कराता है, यही वो मॉलिक्यूल है जो डिफरेंट, अ, जो आपके मीडिएटर्स होते हैं उसमें इलेक्ट्रॉन्स को ट्रांसपोर्ट करके फाइनली एटीपी को फॉर्म कराने में सक्षम होता है। Yes, that is your light harvesting complex. Z scheme, ATP बनाने के लिए, एटीपी जब बनाता है प्लांट उसको आप फोटोफॉस्फोराइलेशन कहते हैं, बिकॉज एटीपी बनाने में मुझको फॉस्फेट ऐड करना पड़ेगा सनलाइट की प्रेजेंस में। That can be done in two ways, one is a non-cyclic, second is the cyclic. Now दोनों में डिफरेंस क्या है? अगर तो मेरा इलेक्ट्रॉन एक्साइट होके बाहर गया सिस्टम में, वेरियस कैरियर के पास घूम करके ultimately comes back to the original position, that is non-cyclic. Does not come is non-cyclic. If it comes back, घर का भूला हुआ वापस आ गया, साइक्लिक। घर का भूला हुआ घूमता ही रह गया, वापस नहीं आया, that would be non-cyclic. तो एटीपी बनाने के लिए ये दो प्रोसेस इन्वॉल्व होती है, one is non cyclic photophosphorylation, second is the cyclic photophosphorylation. Am I clear to all of you? Yes, तो नॉन साइक्लिक को आप जेड स्कीम भी बुलाते हैं। Next is Kranz anatomy, very important. Kranz anatomy specifically आपके सी फोर प्लांट्स में देखने को मिलता है। We have two different types of cells. Mister Gujjar, बेटा मैं इलेवेंथ ट्वेल्थ ड्रॉपर्स सबको पढ़ाती हूँ, ठीक है, सबको पढ़ाती हूँ। मैम इज इन रुद्र, बेटा आपकी क्लास बताइए। कोचिंग मटेरियल इनफ, क्या क्या मटेरियल की रिक्वायरमेंट होती है NEET एग्जाम को क्रैक करने के लिए, क्या क्या किताबें आपको चाहिए, क्या रिसोर्सेज आपके पास अवेलेबल होने चाहिए। कल ही मैंने क्लास लिया, उसको जरूर देख लेना बेटा, आपके डाउट क्लियर हो जाएंगे, ठीक है। Next is Kranz anatomy. C four plants में स्पेसिफिकली आपका पाया जाएगा। We have two different type of cells, mesophyll and bundle sheath cells. Wreath like manner में प्रेजेंट होता है, सर्कुलर वे में प्रेजेंट होती है दोनों, उसको आप क्रेन्स एनाटॉमी बुलाते हैं। क्रेन्स एनाटॉमी प्लांट ने एडेप्टेशन लाई है अपने में, क्यों? ताकि ये रुबिस्को का जो ड्यूअल फंक्शन है उसकी वजह से नुकसान इसका ना हो पाए, ताकि इसमें हमेशा फोटोसिंथेसिस होता रहे, फोटो रेस्पिरेशन ना हो पाए। For that we have Kranz anatomy.
Yes, Kranz anatomy. Next term which is very important, MCQ alert, previous year question alert I would say, is respiratory quotient, RQ value. What is RQ? RQ is volume of CO2 evolved divided by volume of oxygen consumed. तो रिएक्शन में कितना ऑक्सीजन कंज्यूम हुआ है एंड कितना CO2 इवॉल्व हुआ है, that will give you the RQ value. For carbohydrate, RQ value is always 1. For fats and protein, it is always less than 1. If I talk about organic acids, for organic acids, it will always be more than 1. More than 1. ठीक है, डन। चलिए नेक्स्ट टर्म्स आती है हमारे पास में, बहुत ही कंफ्यूजिंग टर्म्स हैं ये, डिफरेंशिएशन, डी डिफरेंशिएशन एंड रीडिफरेंशिएशन। इन तीनों में क्या अंतर होता है? तो अगर मैं बात करूं डिफरेंशिएशन, you see initially we have meristematic cells. जो मेरिस्टेमेटिक सेल्स होती हैं वो सिर्फ डिवाइड कर रही है, कॉन्टिन्यूअसली डिवीजन के स्टेज में है। अब अगर ये सेल्स अपने इस स्टेज को छोड़ के एक स्पेसिफिक फंक्शन परफॉर्म करना शुरू कर दे तो इसको आप परमानेंट सेल बुलाना शुरू कर देते हैं। एंड जो ये प्रोसेस इन्वॉल्व हुई है जिसमें आपका मेरिस्टेमेटिक कन्वर्ट हो गया है परमानेंट में, जो एक स्पेसिफिक फंक्शन परफॉर्म कर रही है, इसको आपने कहा differentiation. This phenomena is differentiation, right. अब जो मेरी परमानेंट सेल है, अगर किसी स्थिति में ये परमानेंट सेल अपना स्पेसिफिक फंक्शन लूज करके वापस से मेरिस्टेमेटिक हो जाए, तो अगर ये दोबारा मेरिस्टेमेटिक हो गया है, that would be your de differentiation. De differentiation, ठीक है। So de differentiated is again your meristematic cell. ये कोई स्पेसिफिक फंक्शन परफॉर्म नहीं कर रहा है, ये सिर्फ और सिर्फ डिवाइड कर रहा है। नाउ अगर ये जो डी डिफरेंशिएटेड सेल है ये फिर से डिफरेंशिएशन में जा करके अपने आप को परमानेंट में कन्वर्ट कर ले, उसको मैं कहती हूँ रीडिफरेंशिएशन। क्या बोला मैंने? रीडिफरेंशिएशन। तो am I clear? Differentiation, de differentiation and redifferentiation. Differentiation आपका परमानेंट सेल है जो कि मेरिस्टेमेटिक सेल से कन्वर्ट होके बना है। डी डिफरेंशिएशन आपका अगेन जो मेरिस्टेमेटिक हो चुकी है, that would be your de differentiated cell. ये मेरिस्टेमेटिक स्पेसिफिकली अगर वापस से परमानेंट हो जाए, उसको मैंने बोल दिया मेरे बच्चे रीडिफरेंशिएशन। बता दो किसको समझ में नहीं आया।
हाँ जी, किसको समझ नहीं आया फटाफट से बता दो, किसको समझ नहीं आया? सबको आ गया? फंडा क्लियर है? सबका फंडा क्लियर हो गया? चले, plasticity, very important term, a plant's ability of forming different structures to adapt and cope with changes in its environment is your plasticity. Coriander, धनिया जब मम्मी आपसे बोलती है साफ करके दे दो, तो धनिया की पत्तियां ध्यान से देखिएगा, कुछ की शेप डिफरेंट आपको मिलेगी। तो जुवेनाइल फेज में डिफरेंट शेप आपको लीफ की देखने को मिलेगी, एडल्ट में आपको डिफरेंट शेप देखने को मिलेगी। Yes, that would be your plasticity. Apical dominance, अब बताने की जरूरत नहीं है मुझे कि दिस इज एमसीक्यू अलर्ट, बता दो। Apical dominance, growing apical bud inhibits the growth of lateral buds, that is your apical dominance. आपको याद भी करा चुकी हूँ which hormone is responsible, which hormone is responsible to reverse the process, ये भी आपको याद करा चुकी हूँ अच्छे से, हार्मोन वाला लेक्चर देख लीजिएगा। Apical dominance. Next is vernalization. What is that? Artificial exposure of plants to low temperature in order to stimulate flowering. Flowering को stimulate करने के लिए कम temperature से exposure कराना, vernalization. Yes Kiran, very good बेटा, very good. Auxin is responsible for that, ये मैं आपको बता चुकी हूँ ऑलरेडी, ठीक है। चलिए next term is thecodont, heterodont and diphyodont. Yes, next one. Uh, uh, बेटा इलेवेंथ की क्लासेस जल्दी ही लॉन्च होने वाली है। इलेवेंथ के टॉपिक्स बाय टॉपिक्स आप लोग पढ़ेंगे, जल्दी ही आपके लिए ये क्लासेस आने वाली है, ठीक है। चलिए thecodont, teeth are embedded in socket of jaw bones, उसको आप थीकोडोंट कहते हैं। हेट्रो मतलब डिफरेंट, तो डिफरेंट टाइप ऑफ टीथ अगर पाए जाए उसको आप हेट्रोडोंट कहते हैं। Then teeth erupts twice in a life time, उसको आप डाइफोडोंट कहते हैं। च-, चरण बेटा अगर आप 2022 के स्टूडेंट हैं तो कितने मॉक टेस्ट लगाने चाहिए, कब लगाने चाहिए, मैं आपको ऑलरेडी एक क्लास ले चुकी हूँ उस पर, ठीक है। All right, done. Next, chyme. What is chyme? Partially digested food in acidic medium in stomach is your chyme. What is chyle? दोनों में डिफरेंस क्या है? This is a milky white fluid that forms in the small intestine during digestion. It is made up of lymph fluids and fats. That is your chyle. दोनों में डिफरेंस समझ में आया? दोनों में डिफरेंस समझ में आया?
रवीना यादव ने बड़ा इंटरेस्टिंग क्वेश्चन पूछा है, इलेवेंथ का क्वेश्चन है कि ma'am Chlamydomonas and Chlorella plant kingdom में नहीं है, इसको प्रोटिस्टा में आप क्यों रखते हो? तो मेरे बच्चे ध्यान से समझिएगा इस बात को, जो प्रोटिस्टा होता है, प्रोटिस्टा किंगडम में किसी भी ऑर्गेनिज्म को रखने का एक सोल क्राइटेरिया है, वो क्राइटेरिया होता है कि it should be unicellular eukaryote, बस इसके अलावा कुछ भी नहीं। तो जो ऑर्गेनिज्म आपके प्लांट से, अ, डील करते हो, प्लांट के जैसे हो, जो ऑर्गेनिज्म आपके एनिमल के जैसे क्यों ना हो, अगर वो यूनिसेलुलर है, एक ही सेल है और वो यूकैरियोटिक है, तो ये दो स्टेज में ये दो चीजें अगर वो जस्टिफाई कर रहा है, so despite putting that plant into that organism in fact into the plants, we will put it into Protista. तो प्रोटिस्टा में प्लांट्स भी हैं, एनिमल्स भी हैं, बट प्रोटिस्टा में जितने भी ऑर्गेनिजम्स हैं सारे सिंगल सेल यूकैरियोट्स है, ये आप मान के चलो, इसलिए आपने क्लोरेला को वहाँ पे रखा हुआ है। ठीक है यादव जी, ठीक है, आगे बढ़ते हैं जी। Bohr's effect, come on, Bohr's effect, the change in the oxygen affinity of hemoglobin in response to change in the blood pH resulting from the change CO2 concentration in the blood is Bohr's effect. कीर्ति आपका स्वागत है, <laughs> स्वागत है आपका क्लास में, ठीक है। चलिए आगे, पेरिकार्डियम, व्हाट इज पेरिकार्डियम? आप लोग बताओ कमेंट सेक्शन में फटाफट से, कम ऑन कम ऑन, जल्दी से जल्दी से। Pericardium, the conical sac of serous membrane that encloses the heart and the roots of the great blood vessels is pericardium. Important terms हम पढ़ रहे हैं। Yes, yes पूजा यादव, सारे लेक्चर्स आपको लगाने पड़ेंगे बट ठीक है। Then we have sinoatrial node. What is that? It is specialized myocardial structure that initiates the electrical impulse to stimulate contraction and is found in the atrial wall at the junction of superior caval vein and the right atrium. That will be your SAN, sinoatrial node. लिखते हुए चलेंगे साथ साथ में, लिखते हुए। Columns of Bertini, medullary extension of the renal cortex in between the renal pyramids is your columns of Bertini. Columns of Bertini. Next is GFR, glomerular filtration rate. What is that? What is that, everyone? Volume of filtrate formed by the kidneys per minute. Its value, its value is 125 ml per minute or 180 liters per day. That is your glomerular filtration rate, GFR. Then we have ANF, which is atrial natriuretic factor. What is ANF? ANF is a hormone secreted from the right atrium. ये मैं आपको पढ़ा चुकी हूँ हार्मोन वाले चैप्टर में. From the, uh, right atrium in response to atrial stretch from hypervolemia as well as in response to hypertension.
ये मैं बता चुकी हूं आपको already. ANF, very important. Then we have resting potential. Electric potential difference across resting plasma membrane is resting potential value is 70 MV. Action potential, a sudden fast transitory and propagating change of the resting membrane potential, value is 30 to 45. 30 to 45. Thalamus, an egg-shaped structure in the middle of the brain. It's relay station of all the incoming motor movement and sensory information. Hearing हो, taste हो, sight हो, touch हो, from your body to the brain, हर किसी के लिए responsible है thalamus. Done. What are rods and cones? What are rods and cones? Photoreceptor cells in the retina will be photoreceptor cells. Rods contain rhodopsin, cones have iodopsin. तो ये आपका डिम लाइट विजन के लिए, ये आपका डे लाइट विजन के लिए होता है। हाँ जी नवीन चौधरी, हेलो बेटा, हेलो। सेशन खत्म हो गया, अब आप हाय हेलो कर रहे हो। ऑलराइट एवरीवन, तो बच्चे आज हमने 11th के सारे टर्म्स को पढ़ा, नेक्स्ट क्लास में हम 12th के टर्म्स को भी पढ़ेंगे। तो आई होप आपके लिए काफी हेल्पफुल रहा है ये सेशन। सेशन को शेयर करना मत भूलना, लाइक कर देना एंड अपने दोस्तों को भी नेक्स्ट क्लास में ले आना। कल भी हम कुछ ऐसी ही बेहतरीन क्लास के साथ में मिलेंगे। Will see you in the next class. Till then अपना ख्याल रखें, मस्त रहे, स्वस्थ रहे, व्यस्त रहे। God bless you all, bye bye everyone.